जग्दरपुर के नगरनार में निर्मान अधीन NMDC स्टेल प्लांट में जनप्रतिनिदियों और अधिकारियों के बेश समिक्छा बैठकुई समिक्छा बैठक के दौरान जनप्रतिनिदियों ने NMDC प्रतमंधन के सूस्त गती से काम करने का आरोप लगाया और कहा कि प्राभावितों के साथ अन्याई नहीं होने दिया जाएगा इस दौरान करमचारी संके लोगों ने भी जनप्रतिनिदियों के साथ अपने कई समस्याएं रखी जन प्रतनिद्यों ने NMDC के अधिकारियों को साब तर पर कहा है कि कोपा गूरा में अस्पताल जल्द शुरू किया जाए प्रवाइच शेत्र नगरना और इस्ताने प्रवाइच शेत्र के सर्फबाइन और आप यूनियन लेडर और यहां के एडी और NMDC प्रबंदन के बीच में हम लोग का इस समीचा बेटक हुआ तो निशित्रूप से मैं समझता हूँ कि 2012-13 के बाद साइद ये पहली बेटक होगी विधाल सभाइस तरी कमिटी आई थे एक बेटक लेके चली गई इस्तानी इस्तर का है पहले बेटक हुझे मझे लगता है हम लोग भीज में अच्छा चरजा हुआ एक इस बिंदो पर चरजा हुआ और डिटेल से चरजा हुआ लगभग दो घंड़ से अधिक चली बेटक हुआ और NMDC की हीद को लेकर यहां के प्रवाइट किसानों की सब्सक्राइब करें और यहां की जो रुके हुए काम अठके हुए काम उसको तक्काल करें यह और इसके लवाँ आप लोग के संब्सक्राइब हुए कि हम लोगों ने हमारे मुख्यमत्री मानिय उपेज बगेल जी उनका भी कहना है कि अगर मैं कॉन चला रहा है इसको तो कोई दिकत नहीं है लेकिन इसको तीन साल के लिए नहीं दस साल के लिए चलाए उनका भी सर्चेशन है और हम लोगों ने भी सुझाओ रखा वह कि इसको तीन साल लेए फास साल लेए इसको दस साल के लिए चलाना चाहिए यह नम्डेशी है तरावाद प्रबंदर और केंदर सरकार को